जन्म कुंडली में अबैध रूप से उत्पन होने वाली संतान के बारे में यदि जानना हो तो कैसे जाने यह विशय बेहद महत्तोपूर्ण होने की साथ साथ रहस्यमई है गुप्त है यह किसी अन्य को बताने की जरूरत नहीं होती है जोतिशी को यह सिर्फ जोतिशियों के लिए है किसी के बारे में यदि जानना हो कि वह संतान अपने पिता की है या फिर किसी गैर से कैसे जानेंगे तो ऐसी अवस्था में आपको ब्रहद पाराशर में सुत्र देखना चाहिए ब्रहद पाराशर शुत्र में अगर आप तेरुहां सुत्र देखेंगे पंचमेश के बारे में तो आपको पता लग जाएगा भली बादी सुत्र क्या कहता है सुत्र कहता है यदि पंचमेश यानि पांचवे घर का मालिक चरराशी में बैठा हो चरराशिया कौन कौन सी है मेश करक तुला मकर तो इन में से कहीं पर भी पंचमेश बैठा हो जैसे यहां पर मंगल है पंचमेश अब इसे करक में बैठा दे चाहे तुला में बैठा दे मकर बैठा दे मेसमें बैठा दे ठीक पंचमेश चरराशी में हो और चंद्रमा राहू के साथ हो तथा पंचम अस्थान में शनी बैठ जाए तो ऐसा जातक अपने पीता के द्वारा वीरिसे उत्पन नहीं हुआ होता है। यह अवैध संतान बताया जाता है। यानि कृत्रिम गर्भाधान होता है। तातर क्या है जैसे आजकल टेस्ट ट्यूब बेवी का प्रयोग होने लग गया है। यह उनके लिए भी महत्पूर्ण है। अर्धात उसके वीरिसे पुत्र नहों कर परवीरि उत्पन संतान होती है। यह जातक का परजात योग योग नहों कर जातक के पुत्र के संदर्भ में देखा जाएगा। यह नहीं कि जातक स्वयम के बारे में ऐसा समझ ले। फिर एक सुत्र और देखिए। अगर लगन से अश्टम में चंद्रमा बैठा हो। और चंद्रमा से अश्टम में ब्रहस्त्ति बैठा हो। और इन दोनों पर या एक पर ही पाप ग्रह की दृष्टी या योग हो। उत्पत्ति अपने पिता के वीरिय से नहोकर कृतिम गर्भा धान द्वारा उत्पत्ति होती है। तो यह विशह केवल जोतिश्यों के लिए ही क्यों है। क्योंकि कोई और यदि इसको जानेगा तो घर में मतभी बखीडा खड़ा हो सकता है। अतहा यह सब के लिए नहीं है जोतिश्यों के लिए ही है। आपका कोई प्रश्ण है आपकी कोई इच्छा है जानकारी लेने की तो हमें इपने कमेर्स में जरूर बताएं।